दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अगर हमारा अकाउंट है तो कैसे हम अपना cif number पता कर सकते हैं। दोस्तों, एसबीआई में अकाउंट ओपनिंग के बाद काफी बार हमें cif number की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि हमें cif number कहां मिलेगा। दोस्तों, सबसे ज्यादा जरूरत cif number की हमें इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेट करते समय पड़ती है और SBI internet banking activation के अलावा भी और काफी जगह हमें cif number की जरूरत पड़ती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एसबीआई में अकाउंट ओपनिंग के बाद सबसे पहले हमें एसबीआई एटीएम कार्ड को एक्टिवेट करना होता है, यानी एसबीआई एटीएम कार्ड का पिन हमें जनरेट करना होता है। उसके बाद हमें sbi yono app को एक्टिवेट करना होता है और एट द एंड हमें एसबीआई इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना होता है। दोस्तों, इन सारे टॉपिक्स पर एक एक करके वीडियो हमने बनाई हुई है। इन सब वीडियोस का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आपको इन वीडियोस में से किसी भी वीडियो को देखना है तो आप इजीली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इन वीडियोस को देख सकते हैं। अब दोस्तों, cif number पता करने के लिए या तो आपके पास एसबीआई की चेकबुक होनी चाहिए, यानी जब आप अकाउंट ओपन करते हैं उसके बाद आपके पास एक चेकबुक बैंक की तरफ से आती है। अब बहुत सारे केसेस में इश्यू ये आ जाता है कि चेकबुक नहीं मिल पाती है या किसी भी कारणवश customer के पास चेकबुक नहीं होती है। उस केस में हमें cif number कैसे पता करना होगा? तो दूसरा तरीका हमारे पास यह है कि हम customer केयर को कॉल करें। अब customer केयर को कॉल करने के बाद जो वो पूरा प्रोसेस समझाते हैं उस प्रोसेस को आसान भाषा में मैं आपको इस वीडियो में समझाता हूं। दोस्तों, cif number पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी योनो ऐप को लॉगिन करना होगा, यानी आपकी जो एसबीआई की मोबाइल बैंकिंग है यानी योनो एप्लीकेशन, उसको आपको यहां पर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए सबसे पहले आपको अपना छह अंकों का एमपिन एंटर करना होगा। छह अंकों का एमपिन एंटर करने के बाद आप यहां पर sbi yono app के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। अब यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। अब क्योंकि हमें अपना cif number पता करना है तो यहां पर जो सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है अकाउंट्स का, इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। अकाउंट्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब यहां पर आपको आपका बैलेंस शो कर रहा है, नीचे आपको सेविंग्स अकाउंट शो कर रहा है। नीचे जहां पर सेविंग अकाउंट लिखा गया है इस सेविंग अकाउंट के नीचे वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही अपने सेविंग अकाउंट नंबर पर आप क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे, यानी कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे ओपन हो जाएगा। नीचे आपको यहां पर दिखाई दे रहा है ट्रांजैक्शन डिटेल्स। ट्रांजैक्शन डिटेल्स के आगे दो आइकन बने हुए हैं। एक आइकन पर आपकी मेल बॉक्स बनी हुई है, दूसरे आइकन पर आपकी पासबुक बनी हुई है। यानी अगर आप पहले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं यानी पासबुक के ऑप्शन पर, तो फाइल आपकी डाउनलोड हो जाएगी, यानी आपकी पासबुक डाउनलोड हो जाएगी।
इजीली पासबुक डाउनलोड करने के बाद इस फाइल को आप ओपन कर सकते हैं और आपकी पासबुक में आपको आपका CIF number मिल जाएगा। अगर दूसरे ऑप्शन पर आप क्लिक करते हैं यानी अपनी ईमेल आईडी के ऑप्शन पर, तो पूरी की पूरी स्टेटमेंट आपकी ईमेल पर भेज दी जाएगी। मैं आपको ईमेल आईडी वाला ऑप्शन प्रेफर करूंगा क्योंकि बहुत बार काफी सारे फोन्स में पासबुक डाउनलोड करने में काफी प्रॉब्लम होती है, इसीलिए मैं आपको सेकंड ऑप्शन प्रेफर करूंगा कि आप मेल ऑप्शन वाला सेलेक्ट करिए। जैसे ही उस ईमेल के आइकन पे आप क्लिक करेंगे आपकी ईमेल पर पूरी स्टेटमेंट भेज दी जाएगी। कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। इसको आपको ओपन करना है। ये एक पीडीएफ फाइल है। अब यहां पर सवाल ये आता है कि इसका पासवर्ड क्या रहेगा। तो पासवर्ड के लिए मैं आपको बता दूं कि ये एक पासवर्ड प्रोटेक्टेड फाइल है। अब इसका पासवर्ड क्या रहेगा वो मैं आपको समझा देता हूं। जो पहले दो अक्षर हैं वो आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी, फिर अगले जो तीन अक्षर हैं वो एम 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 है, यानी आप किस महीने में पैदा हुए हैं। उदाहरण के तौर पे अगर कोई व्यक्ति जनवरी के महीने में पैदा हुआ है तो उसका पासवर्ड हो जाएगा कैपिटल जे, बाकी स्मॉल में ए और एन। उसके बाद आपको यहां पर एक्सक्लेमेटरी साइन लगाना है और आखिरी के जो चार अक्षर हैं वो आपके मोबाइल के जो लास्ट की चार डिजिट्स हैं वो रहेंगी। तो कुछ आपका पासवर्ड बन जाएगा D D capital M small M small M exclamatory sign X X X X, यानी आपके मोबाइल के लास्ट के चार अंक। जब आप ये पासवर्ड डालेंगे, पासवर्ड डालने के बाद नीचे आप ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना पासवर्ड एंटर करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे ओपन हो जाएगा। यहां पर आपकी सारी डिटेल शो हो रही हैं। नीचे आपको यहां पर CIF number भी शो हो रहा है, यानी इजीली आप इस प्रोसेस से अपना CIF number पता कर सकते हैं। इन सब के अलावा अकाउंट ओपनिंग से लेकर कैसे एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करना है, उसके बाद कैसे SBI की योनो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है और एट द एंड कैसे इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना है, इन सारी वीडियोस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ताकि अकाउंट ओपनिंग से लेकर इंटरनेट बैंकिंग एक्टिवेशन तक आपको किसी भी प्रकार की SBI से रिलेटेड कोई भी परेशानी ना हो। आई होप SBI में CIF number कैसे पता करते हैं ये सब कुछ आपको क्लियर हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.